तो आज हम बात करेंगे अगर आपके अधर में एक broadband है, fixed connection है और उसके साथ अगर आपको calling के facility भी मिलती है तो उसको आप कैसे यूज़ कर सकते हैं तो उसके रिए है यह एक बेटल का landline phone तो basically उसमें करना क्या है यह सबसे basic वाला है सबसे basic model है B11 यह जो model है यह सबसे basic model है और इसमें आपको जो भी basic feature आपको चाहिए होते हैं वो सारे ही मिल जाते हैं तो जैसा कि आप देख पा रहे हो redial या flash या pause या mute और wall mounting यह सारी facility जो है आपको इस model के दूर मिल जाती B11 basically there are several other models from beetle for the same purpose okay तो बटी के सबसे basic वाला है इसका cost around 500 के around चलता है online आप purchase कर सकते हैं उसका link में description में दे दूँगा आपको वहां से जाके purchase भी कर सकते हैं same model या कोई भी upgraded model दूसरा अगर आपको purchase करना चाहें तो बात कर रहे थे कि इसमें मिलता क्या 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 है तो basically आपके घर अगर broadband connection है तो उसमें आपने देखा होगा कि एक free calling की facility भी मिलती है but उसको आपको use करने के लिए इस तरह का set चाहिए होगा जो कि आप अपने modem को connect करेंगे और उसके थुरू आप free calling जो भी आपको उस अपने connection के साथ मिल रहा है वो use कर सकता है तो इसमें मिलता क्या क्या है एक चोटा सा manual है और इस manual में आपको सारी जो basic चीज़े हैं वो बताए जाएंगे set के बारे में साथ ही साथ ऐसा वालंटी कार्ड भी वो use होता है तो बस एक कही additional चीज मिलती अपार्ट फूम दर है जो भी set है आपके इस box के अंदर तो अगर आप unboxing के बात करें तो इसमें दो ही चीज़े हैं एक यह manual या warranty card बोल लिज़े आप इसको और एक पर यह set मिलता दो अच्छा इसके साथ आपको basically क्या-क्या मिलता है वह मैं आपको discuss करूंगा और इसके बाद हम देखेंगे कैसे इसको connect करना है और कैसे इसको यूज़ करना है अपने landline connection के साथ तो इसमें क्या है basically यह basic model जैसे मैंने बताया है और इसमें यह redial और यह flash है flash जब occurring कोई भी incoming call आएगी तो यह flash light on हो जाएगी और इसके साथ आपका redial और mute और यह basic चाहिए होती है वह सारी इसमें अब्लेवर होती है अच्छा other set में यहाँ पर screen वगरा भी हो सकती है जो कि आपका थोड़ा सा महेंगे हैं बट मुझे कोई खास requirement नहीं थी उसके तो I have just bought this basic set okay यह connection के लिए आपको मिलता है इसको आपको connect करना होगा अपने modem में और उसके थूँ ही फिर आपको अपना यह जो free calling और facility है इस set के थूँ आप यूज कर पाएंगों अच्छा इसमें और क्या क्या मिलता है और सारे basic features हमें discuss कर लिया और डिफरेंट different hands models में तो different features भी आते हैं वीटल के और इस code के थूँ आप basically connection करोगे अपने इस phone का modem के साल तो यह सब basic चीज़े थी जो कि आपको इस handset के साथ मिल जाती है रे जासिक मने बताया है कि around 500 कराउन चलता है और आप online इसको purchase भी कर सकते हैं और other set भी purchase कर सकते हैं और यह connection का यह first end है जहां से आप disconnect करना चाहें इनके swap currents कर सकते हैं या कोई issue रहा है wall mounting के लिए यह दोनों point देगा है आप wall mounting भी कर सकते हैं और इसके साथ ही साथ एक option और मिल जाता है okay so अब हम आ गए है अपने modern के पास और आजाए यह modern एक basically a standard modern है जो अपने यूज करते हैं connection दे साथ तो नोकिया का यह modern आता है बट अगर आपके पास दूसरा कोई modern भी है तो there is no problem same ही तरीके से उससो connect करना है तो मैं अभी आपको बताता हूं कि उसमें आप देख वह कैसे कि आपको connection हुआ है कि नहीं हुआ है और कैसे verify करोगे है तो अभी क्या है कि आपको इसमें एक slot दिख रहा होगा इसमें needed telephone का shot लिखा होगा है तो आप समझ जाओगे कि यह TEL telephone के लिए है और बाकी other network और यह सब के लिए होता है वह दूसरा end जो आपको phone set के साथ मिला था है एक free end था ना connector का तो वह आप महां connector होगा अच्छा यहां पर जब आप indication कैसे देखो कि आपको connection हो गया है और आप यूज कर दो तो इस तरह से आपको इस सारी इंडिकेटर देख रहोंगे यहां पर इंडिकेटर है तो यह जो टेली फोन का इंडिकेटर है यह आपका on or off होगा और इससे आप समझाना है क्या connection है मतलब आपका configured है आपको कुछ और करने की जरूद नहीं है सिर्फ आपको connect करना है और यूज करना है तो इसको आपको simply connect करो गई इसमें आराम से पता लग जाएगा क्लिप है वो क्लिप जैसी अंदर जाएगी एक क्लिक की आवाज आएगी और वो क्लिक की आवाज आते ही आप समझ जाना कि वो simply push करना है इसको है वो same slot में जो भी designer को दिख रहे होगी उस तरह से तो वो जैसी क्लिक की आवाज आएगी that means हो सेट हो गया है अब आप अपना वो वर्क करेगा जब आप अपना फोन उठाओगे तो अभी आप जैसे रिसीवर आपने उठाया तो अभी वहाँ पो ग्रीन हो गया है तो that means वो वर्क कर रहा है जब भी आप रिसीवर उठाओगे तो वो automatically green कि आवादेश यहाँ स्वाली का क्टएब आपने के उड़ इसे हनिए ए़क ऊवादेश व्यह वहाँ तो प्रूर समगज आपने अवी आपने के शच वहाँ बदेए वहाँ еवाँ